हेलो, नमस्कार, वनकम, सत श्री अकाल, आप सभी का स्वागत है आपके अपने ही चैनल Magnet Brains में। मेरा नाम है सत्यम शर्मा और हम पढ़ रहे हैं class 12 Physics के Ray Optics के Derivation। लगातार हमारी सीरीज चलती जा रही है और आप लगातार देखते आ रहे हो, मुझे ऐसा लग रहा है, हाँ मुझे ऐसा बिल्कुल सही लग रहा है क्योंकि मैं ये सारे Derivation की वीडियोस आपके लिए लगातार बनाता जा रहा हूं और इसमें सिर्फ और सिर्फ आपका फायदा है, जिसमें आप एक वीडियो देखेंगे, एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक, सारे वीडियोस की प्लेलिस्ट, सारे वीडियोस एक के बाद एक प्लेलिस्ट में आपके सामने अरेंज कर दिए गए हैं और आपके देखना है, नेक्स्ट करना है, देखना है, नेक्स्ट करना है और सारा Derivation एक बार में आपका रिवाइज हो जाएगा। चलिए भाई, तो यह है हमारी टीम Magnet Brains की, जो लगातार आपके समर्थन में बनी हुई है class 12th और क्लास इलेवेंथ और 12th के साइंस स्ट्रीम को भरपूर स्ट्रांग बनाने के लिए, है ना। और हमारा मोटिव है सिर्फ और सिर्फ एक कि हम क्या होना चाहते हैं, हम क्या करना चाहते हैं, आपको कामयाब करना चाहते हैं, जिसमें से ये इंसान जो है वो लगातार बना हुआ है, आपको Derivation करा रहा है Ray Optics and Optical Instrument के, ठीक है। चलिए अब भैया माइक <clears throat> जो हमारा सिंपल माइक्रोस्कोप था, ठीक है ना, वहां पर तो देखो मैंने उसकी कमियां नहीं बताई आपको, क्योंकि किसी के सामने उसकी कमी बताओ तो अच्छा नहीं लगता ना। अब देखो सिंपल माइक्रोस्कोप चला गया तो इसकी कमी की बात जरा हम कर लेते हैं। तो जो मैग्निफिकेशन है हमारी एनसीईआरटी बुक में दिया हुआ है कि सिंपल माइक्रोस्कोप के साथ आप मैग्निफिकेशन कर सकते हो, मैग्निफिकेशन मैक्सिमम कर सकते हो 9 तक, एम की वैल्यू 9 तक आ सकती है, है ना। अलग अलग बुक में ये वैल्यू अलग अलग दी गई है। मेरे हिसाब से ये वैल्यू है, मेरे हिसाब से ये वैल्यू होनी चाहिए छः साढ़े छः के आसपास, है ना, छः साढ़े छः के आसपास। एनसीईआरटी ने 9 दे दी है, ठीक है, वो भी बात सही है, लेकिन मेरे हिसाब से ऐसा होना चाहिए कि छः साढ़े छः तक एम की वैल्यू आती है, मैग्निफिकेशन 6 गुना तक हो जाता है, ठीक है ना। मतलब अगर आपका ऑब्जेक्ट 1 सेंटीमीटर का है तो वो मैग्नीफाई हो जाएगा सिंपल माइक्रोस्कोप से 6 सेंटीमीटर तक। लेकिन ऐसा कोई मल्टीपल मैग्निफिकेशन आपको नहीं मिलेगा कि बहुत ज्यादा आपने मैग्नीफाई कर दिया हो किसी इमेज, इमेज को, कि मान लो अगर आधे सेंटीमीटर की इमेज है तो आपको 100 सेंटीमीटर, सॉरी आधे सेंटीमीटर का अगर ऑब्जेक्ट है तो आपको 100 सेंटीमीटर की इमेज बना के दे दे, नहीं, ऐसा नहीं कर पाएगा आपका सिंपल माइक्रोस्कोप। तो क्या कमी थी सिंपल माइक्रोस्कोप में कि सिंपल माइक्रोस्कोप आपको बहुत ज्यादा मैग्निफिकेशन नहीं दे पा रहा था, मतलब उसका मैक्सिमम मैग्निफिकेशन भी साढ़े छह सात तक ही आ रहा था, मिनिमम तो छोड़ ही दो। तो हमने बोला आप क्या करें, तो हमने बोला यार कि अब यहां पर हमको एक compound microscope की जरूरत है जो हमको नेक्स्ट लेवल क्या दे, मैग्निफिकेशन दे, मतलब <clears throat> 10 टाइम्स नहीं, 10 टाइम्स तो कम बोल रहा हूं मैं, 25 टाइम्स, 30 टाइम्स, 40 टाइम्स, 45 टाइम्स, इतने टाइम्स आपको क्या दे, मैग्निफिकेशन दे। अब देखिए <clears throat> compound microscope जो हम पढ़ने वाले हैं हमारे सिलेबस में जो है उसमें हम दो कॉन्वेक्स लेंस यूज करेंगे, बट एक्चुअल में अगर आप देखोगे तो जो compound microscope होता है उसमें 15 15 20 20 30 30 लेंस क्या करते हैं, एक के बाद एक लगा देते हैं और उससे बहुत ही बड़ा मैग्निफिकेशन प्रोड्यूस करते हैं। लेकिन हमारे सिलेबस में जो है हम सिर्फ उसको ही पढ़ने वाले हैं, ठीक है ना। तो हम कमी समझ गए हैं सिंपल माइक्रोस्कोप की और उस कमी को हम दूर करने आ गए हैं किसके पास, compound microscope के पास। पहले अंग्रेजी पढ़ेंगे। Compound compound microscope is an upright microscope that uses two sets of lenses. इसने बोला टू सेट्स ऑफ लेंसेज, मतलब हमारे सिलेबस के हिसाब से बात कर रहा है कि दो सेट ऑफ लेंसेज की मदद से हम हायर मैग्निफिकेशन ऑब्टेन करेंगे देन सिंपल माइक्रोस्कोप, ठीक है। अच्छा, आपका compound microscope कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिलता है जो लैब्स में जनरली होता है।
अच्छा, इसे पढ़ने से पहले हमें क्या बनाना पड़ेगा, एक रे डायग्राम बनाना पड़ेगा। तो थोड़ा सा आप मेरे को टाइम दीजिए, आप भी पेन कॉपी उठा लीजिए और रे डायग्राम मेरे साथ बनाइए। तो यहां पर हमें क्या क्या रिक्वायर्ड है, खैर जो जो रिक्वायर्ड है मैं बना ही देता हूं, अब उसको अलग से लिखने की कोई जरूरत तो ऐसी है नहीं। चलिए ध्यान से देखिएगा, बड़ा डायग्राम बनेगा, प्लीज आराम से समझने की कोशिश करिएगा, कोई जल्दबाजी मत रखिएगा। यहां पर हम दो लेंस यूज करेंगे, एक हमारा होगा लेंस छोटू लेंस जिसको हम बोलेंगे ऑब्जेक्टिव लेंस, <clears throat> है ना, जिसका जो जिसके जो फोकल लेंथ होगी वो बहुत कम होगी, और एक होगा हमारा बड़ू लेंस, एक होगा हमारा बड़ू कॉन्वेक्स लेंस, ठीक है ना। दो कॉन्वेक्स लेंस हम यहां पर यूज करने वाले हैं। इनके बीच की जो डिस्टेंस है इसको हम बोलते हैं लेंथ ऑफ द microscope, बाद में बात करेंगे इस बारे में। तो मैंने क्या बोला, मैंने ये बोला कि ये वाला जो लेंस है, ये वाला जो लेंस है, ये है हमारा ऑब्जेक्टिव लेंस, इसको बोलते हैं ऑब्जेक्टिव लेंस। क्यों ऑब्जेक्टिव लेंस बोलते हैं? क्योंकि ये ऑब्जेक्ट के पास है। ऑब्जेक्टिव लेंस क्यों बोलते हैं? क्योंकि ऑब्जेक्ट के पास है। इसकी जो फोकल लेंथ है वो स्मॉल है, इसकी जो फोकल लेंथ है वो क्या है, स्मॉल है। इसकी जो फोकल लेंथ है वो क्या है, स्मॉल है। बात समझ में आई? दूसरा लेंस जो है आपका वो है आई पीस। अब आपको समझ में आएगा कि मैं वहां पर यू ई क्यों लिखवाता था आपको, क्योंकि यहां पर आई पीस आ गया, तो अब इसकी जो भी डिस्टेंसेज होंगी उनको हम यू ई वी ई बोलेंगे, और ऑब्जेक्टिव की जो होगी उसको यू ओ वी ओ बोलेंगे, ठीक है। इसलिए वहां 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 पर मैं आपको यू ई बोलने की आदत डलवा रहा था। ये जो आई पीस है इसका जो फोकल लेंथ है वो लार्ज है, इसकी जो फोकल लेंथ है वो लार्ज है, लार्ज फोकल लेंथ है, ठीक है। ये बात समझ में आ गई। अच्छा, ऑब्जेक्टिव लेंस हमेशा ऑब्जेक्ट के पास रहेगा, आई पीस हमेशा आई आई के पास रहेगा, आंख के पास रहेगा, ठीक है ना, आंख के पास रहेगा। ये मैंने आंख बना दी ना, थोड़ी दूर बनाइए लेकिन बिल्कुल आंख इसके पास रहेगी लेंस के, ठीक है। चलिए भैया ओके, अब यहां पर थोड़ा सा काम है, क्योंकि यहां पर इसका फोकल लेंथ बहुत छोटा है, क्योंकि इसकी फोकल लेंथ बहुत छोटी है, मान लीजिए इसका फोकस यहां पर है, this is your F naught, ठीक है ना, ये आपकी फोकल लेंथ है। यहां पर जो ऑब्जेक्ट मैं रख रहा हूं, this is your object, this is your object, ये क्योंकि फोकल लेंथ बहुत छोटी थी तो आप ऑब्जेक्ट जहां भी रख रहे हो वो फोकल लेंथ के पीछे ही आ रहा है, ठीक है ना। ओके, ए बी नाम दे दिया मैंने इसको, ए बी। चलिए रेज बनाए, बिल्कुल बनाइए सर। एक रह गई ऐसी, अरे यार लाल कलर नहीं चाहिए, सफेद कलर चाहिए, मैनू सफेद कलर चाहिए है, मैनू सफेद कलर चाहिए है, चाहिए है मतलब चाहिए है। ये गई भैया रे ऐसी, ठीक है, और उसके बाद ये कुछ ऐसी चली गई, ठीक है, और और ऐसे कुछ चली गई, ठीक है। उसके बाद दूसरी गई इसके ऑप्टिकल सेंटर से, ये गई इसके ऑप्टिकल सेंटर से, ठीक है। हम्म, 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 अब क्योंकि ऑब्जेक्ट फोकल लेंथ के पीछे है तो भैया इसको मीट कराना पड़ेगा हमको, है ना। अब यहाँ थोड़ी ना डाइवर्ज बना देंगे यार सर। मैंने क्या किया भैया, इसको मीट करा दिया।
कहीं यहाँ कहीं मीट करा दूं क्या, कुछ ज़्यादा बड़ा ना हो जाए कि बोर्ड से बाहर ही चली जाए इमेज, इतना मैग्निफिकेशन हासिल हो जाए कि बोर्ड बोर्ड से बाहर ही चली गई चीज़ें, ऐसा नहीं करना है, ठीक है। आ जाइए, तो ये आपको मिल गई आपकी इमेज। पहले ऑब्जेक्टिव लेंस के कारण जो इमेज बनी वो ये है, जिसको आपने नाम दिया बी डैश ए डैश, ठीक है। हाँ सर ठीक है। <clears throat> यहां पर ये जो आपका आईपीस है ये एक्चुअल में बिहेव करेगा, it will behave as a simple microscope, it will behave as a simple microscope. अगर आपने ये समझ लिया काम खत्म। It will behave like a simple microscope. मतलब जब आप सिंपल माइक्रोस्कोप पढ़ रहे थे <clears throat> तो उसमें जो कॉन्वेक्स लेंस था उसकी फोकल लेंथ के पहले ऑब्जेक्ट रखा था, तब जाकर इमेज बनी थी, याद हो अगर आपको तो, ठीक है ना। तो पहले वाले ऑब्जेक्ट लेंस जो इमेज बनाई, पहले वाले ऑब्जेक्टिव लेंस ने जो इमेज बनाई, एक्चुअल में दूसरे वाले लेंस के लिए, आईपीस के लिए वही इमेज ऑब्जेक्ट बन जाएगी, हाँ कि ना? हाँ सर ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। This is height of object. क्या बोला मैंने? जब हमने पढ़ा था सिंपल माइक्रोस्कोप तो उसमें हमने देखा था कि हमारा जो कॉन्वेक्स लेंस था, यानी कि हमारा जो सिंपल माइक्रोस्कोप था उसमें जो कॉन्वेक्स लेंस था उसमें ऑब्जेक्ट हम कहाँ रख रहे थे, फोकल लेंथ ऑप्टिकल सेंटर के बीच में, ठीक। यहां सिंपल माइक्रोस्कोप जैसा कौन बिहेव करेगा, ये लेंस। मतलब इसके लिए जो ऑब्जेक्ट होना चाहिए वो इसकी फोकल लेंथ और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में होना चाहिए। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। अगर ये इसका ऑप्टिकल सेंटर है और ये सिंपल माइक्रोस्कोप जैसा बिहेव करना चाहता है तो इसके लिए जो ऑब्जेक्ट है वो ये है, हाँ इसको बिहेव करना है सिंपल माइक्रोस्कोप जैसे, मतलब ये जो ऑब्जेक्ट है वो ऑप्टिकल सेंटर और फोकल लेंथ के बीच में होना चाहिए। वाह सर वाह, क्या बात करी सर आपने, क्या बात करी। This is focal length for objective lens, this is for eyepiece, ठीक है, वाह। तो इस लेंस की फोकल लेंथ से पहले या फोकस से पहले क्या है भैया, ऑब्जेक्ट है। ये ऑब्जेक्ट क्या है, ये ऑब्जेक्ट बेसिकली ऑब्जेक्टिव लेंस की इमेज है। ऑब्जेक्टिव लेंस ने यहां इमेज बनाई और ये इमेज इसके लिए क्या बनेगी, ऑब्जेक्ट बनेगी, समझना, ठीक है। हाँ सर, अब आगे बढ़ते हैं भैया, इसकी क्या बनाते हैं हम, रे बनाते हैं। चलो अब क्या हो गया, ये ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के पहले आ गया, मतलब वर्चुअल इमेज बनने वाली है, मतलब वर्चुअल इमेज बनने वाली है। ये कहीं फोकस से पास होगी। टेढ़ी बना दी क्या मैंने, टेढ़ी बना दी क्या? हाँ सर टेढ़ी बना दी थी आपने। आओ ये गई सीधी है, एक तो इतनी पास से दिखता नहीं है, हाँ सीधी है सर, एकदम सीधी। ये गया ऐसा, ये गई ऐसी, ठीक है, ठीक है सर, ऐसी गई, ठीक है। अब इसका फोकस इतनी दूर है यहाँ से, तो यहाँ से भी दूर ही होगा, तो मैं यहाँ बनाता नहीं, इसको थोड़ा और टेढ़ा कर देता हूँ ताकि हमारा डायग्राम एकदम परफेक्ट बने। आओ ये देखो, ठीक है, हाँ सर ठीक है, बढ़िया, क्लियर।
अब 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 नेक्स्ट नेक्स्ट कहाँ बनाओगे भाई? नेक्स्ट बनाऊंगा मैं ऑप्टिकल सेंटर से जाती हुई। ये बनी ऑप्टिकल सेंटर से जाती हुई, लेकिन ये तो पैरेलल हो गई, मुझे पैरेलल नहीं चाहिए, मुझे डाइवर्जिंग चाहिए। मुझे कैसी चाहिए? डाइवर्जिंग चाहिए। तो मैं इसको और टेढ़ा कर देता हूँ थोड़ी सी, क्योंकि मुझे पता है ना वर्चुअल इमेज बननी है। I am smart enough, मैं जानता हूँ क्या होना है, इसलिए मैं ऐसा कर रहा हूँ। ठीक है, चलिए वेरी गुड, आ जाइए। अब बैक ट्रेस करना पड़ेगा इसको, तो बैक ट्रेस करने के लिए मैं कौन सा कलर यूज कर लूँ? व्हाइट कलर यूज कर लूँ? हाँ सर, व्हाइट कलर यूज कर लो। लो बैक ट्रेस कर रहा हूँ, इसको मैंने बैक ट्रेस किया, ये लो, ये मैंने बैक ट्रेस किया। ठीक है ना, आप देखते हैं भाई ये कहाँ कटती है। चलो हम पवन भैया से पूछना चाहूँगा, दोनों लाइन सीधी बनी है? पवन भैया सफ़ेद कलर की दोनों लाइन सीधी है?
जी सर।
चलिए बढ़िया, मतलब ये दोनों यहाँ पर बैक ट्रेस करके मीट कर गई है। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार, बहुत बढ़िया। ये इंसिडेंट रे, इंसिडेंट रे, ये, ये यहाँ से ये इंसिडेंट रे, ये इंसिडेंट रे, ठीक है। इसको मैंने बैक ट्रेस किया तो हमारी इमेज कहाँ बन रही है? यहाँ बन रही है। देखो ये आपकी इमेज बन गई। ओहो टेढ़ी क्यों बन गई सर? चलो ये आपकी इमेज बन गई, बहुत ही बढ़िया, शानदार। ये डायग्राम कंप्लीट हुआ है। अब जरा काम की बातें हम कर पाएंगे। आओ, ये ए बी था, ये ए डैश बी डैश था, तो ये क्या हो जाएगा भाई? ये हो जाएगा A double dash B double dash. तो this is your final image, this is your final image. ये आपकी फाइनल इमेज है जो एक्चुअल में कैसी है? वर्चुअल है, इरेक्ट है और वर्चुअल है और क्या है? मैग्नीफाइड है। कैसी है? मैग्नीफाइड है। और इरेक्ट भी लिखा था वो मिट गया है, इरेक्ट है। ठीक है, समझ में आई बात? हाँ सर, वेरी गुड। <clears throat> यहां पर तीन चीजें हैं। पहले आपने ऑब्जेक्ट रखा ऑब्जेक्टिव लेंस के पास, उसकी inverted, real and inverted image बनी। कैसे लिखूं मैं इसको? यहां लिख दूं क्या? ए डैश बी डैश जो है वो एक्चुअल में रियल एंड इन्वर्टेड इमेज है, रियल एंड इन्वर्टेड इमेज है, ठीक है ना। लेकिन ये पहले ऑब्जेक्टिव लेंस के लिए जो इमेज थी वो ईयर पीस, आई पीस के लिए क्या बन गई? आई पीस के लिए क्या बन गई? आई पीस लिखा, ईयर पीस लिख दिया मैंने। आई पीस के लिए क्या बन गई? ऑब्जेक्ट बन गई। तो इस ऑब्जेक्ट की इस आई पीस ने इमेज बना दी। देखो ऑब्जेक्ट आपने रखा था इतना, अब आप देखो कितनी मैग्नीफाइड इमेज मिली, कितनी मैग्नीफाइड इमेज मिली। तो ये है compound microscope आपके लिए। क्या है ये? compound microscope है। सबको ये डायग्राम समझ में आया? प्लीज इसको आराम से नोट डाउन करो, फिर हम आगे बढ़ेंगे। हाँ सर समझ में आ गया। देखो मुझे ना खेला पूरा समझ में आ गया, पूरा खेल समझ में आ गया। वो खेल क्या है? खेल है मैग्निफिकेशन निकालने का, और magnification is nothing but beta by alpha, जिसमें मुझे पता है अल्फा तो कांस्टेंट हो जाएगा। कैसे कांस्टेंट हो जाएगा? मुझे पता है यार अल्फा अगर मुझे निकालना है तो मुझे चाहिए सिर्फ और सिर्फ आंखें, वो भी कैसी, खाली आंखें और कुछ नहीं, है ना, कोई लेंस वेंस कुछ नहीं चाहिए, मुझे चाहिए खाली आंखें। मैं क्या करूंगा, अपने ऑब्जेक्ट को कहां पर लाकर प्लेस कर दूंगा, एलडी पर लाकर प्लेस कर दूंगा, यानी कि 25 सेंटीमीटर की दूरी पर। और ये जो विजुअल एंगल सबटेंड करेगा इसको मैं बीटा, इसको सॉरी मैं अल्फा बोल दूंगा, इसको मैं क्या बोल दूंगा, अल्फा बोल दूंगा, ठीक है ना। What is this, this is height of object, this is height of object this, ठीक है ना। ओके सर, तो यहां से हमने निकाल लिया tan alpha is equals to alpha is equals to H naught upon L D, ठीक है। हाँ सर, तो ये बात तो आप आंख बंद करके कर सकते हो, इसमें कोई लेंस वेंस कोई डायग्राम वायग्राम किसी चीज की जरूरत नहीं है। काम पड़ेगा जब आपको बीटा मैक्सिमाइज करना पड़ेगा, है ना। चलो मैक्सिमाइज करने की बात तो दूर है, पहले मुझे मुझे ये बताओ कि बीटा है कहां, बन कहां रहा है बीटा। बीटा होता क्या है, visual angle subtended by, visual angle subtended by image, कहां पर, आई पर। आई कहां है आपकी, ये थोड़ी दूर बनाई मैंने आई, लेकिन लेंस के बिल्कुल पास होती है, ठीक है ना। तो ये है इमेज, फाइनल इमेज ये है, ये एंगल सबटेंड कर रही है आई पे, ये दिस इज योर बीटा. बात समझ में आई? हाँ सर समझ में आ गई। क्या आप टेन बीटा निकाल सकते हैं? क्या आप टेन बीटा निकाल सकते हैं? सर बिल्कुल निकाल सकते हो, लेकिन उससे पहले आप मुझे कुछ डिस्टेंसेस बता दीजिए। ठीक है मैं बताता हूं। ये ऑप्टिकल सेंटर ओ डैश है, किसके लिए, इस ऑब्जेक्टिव लेंस के लिए। चलो तो इस ऑब्जेक्टिव लेंस के लिए आपने ऑब्जेक्ट रखा यहां पर, so this is U naught, ठीक है। यहां पर इमेज बनी, so this is your V naught. कुछ दिक्कत परेशानी नहीं सर। ये आपका आई पीस है, आई पीस के लिए ऑब्जेक्ट कहाँ है, ये है, so this is your U E. अब समझ में आया यू ई क्यों लिया था हमने, ठीक है, यू ई। और इमेज कहाँ बनी है, इमेज बनी है ये, तो this is your V E, this is your V E, ये देखो दिस इज योर वी ई. बहुत ही बढ़िया सर, बहुत ही भीषण डायग्राम बनाया सर, इतना बड़ा डायग्राम। चलो आपको पता है इतना समझाया जाता है किसी कोचिंग में, आपको इतना बना के दिया जाता है? नहीं, इतना टाइम नहीं दिया जाता, फटाफट करते हैं, पहले से बना देते हैं, खत्म, बस समझ लो जाओ। नहीं, पूरी बात समझो जो मैं आपको बता रहा हूं। ये वीई है, ये यूई है, ये यू नॉट है, ये वी नॉट है। जीरो जीरो क्यों लिखा है? क्योंकि ये ऑब्जेक्टिव लेंस का है। ई ई क्यों लिखा है? क्योंकि ये ईयर पीस का है। ईयर पीस बोल रहा हूँ यार, आई पीस का है, है ना, मुंह से निकल जाता है, आई पीस है, आई पीस है, ठीक है। चलिए बीटा एंगल कौन सा होने वाला है? बीटा एंगल ये होने वाला है, ये भी आपको समझ में आ गया। अब मैंने आपसे पूछा कि इस बीटा की वैल्यू निकाल कर बताओ, तो आपने बोला बिल्कुल बता सकते हैं। टेन बीटा, जगह है क्या कहीं, जगह है क्या कहीं? नहीं सर जगह नहीं है, तो यहां कर देते हैं। चलो यहां सॉल्व करता हूं, प्लीज देखिएगा ध्यान से। टेन बीटा is nothing but, diagram देखो, tan beta is perpendicular A dash, A double dash, B double dash, A double dash, B double dash और ये डिस्टेंस यहां से लेके ये डिस्टेंस वीई, ठीक है ना, A double dash B double dash perpendicular upon base VE. लेकिन ना आपको A double dash B double dash पता है, ना आपको वीई के बारे में पता है। आपको क्या पता है? आपको पता है हाइट ऑफ, आपको ये पता है क्या? नहीं, ये भी नहीं पता। आपको ये पता है क्या? नहीं, ये नहीं पता। लेकिन मुझे ये पता है सर, मुझे ये पता है, मुझे ये भी नहीं पता, ये ए डैश बी डैश भी नहीं पता, लेकिन मुझे ये तो पता है कम से कम ओ से लेके बी डैश की दूरी। तो मैं ये वाला ट्रायंगल कंसिडर करता हूँ O A dash B dash, ठीक है। तो यहां से मैं क्या लिख सकता हूँ, tan beta is equals to A dash B dash upon U E. Clear है? हाँ सर, ठीक है, समझने वाली बात है। चलो मैंने इसको हटाया और मैंने इसको इस तरीके से लिख लिया, ए डैश बी डैश, कुछ रीजन होगा इसलिए ऐसा लिखा है, अभी आगे जाके समझ में आ जाएगा। A dash B dash upon U E. अब मुझे ए डैश बी डैश की वैल्यू पता है क्या? नहीं पता। मुझे ए डैश बी डैश की वैल्यू नहीं पता, लेकिन मुझे इस लेंस का मैग्निफिकेशन निकालते आता है। क्या? मुझे इस ऑब्जेक्टिव लेंस का मैग्निफिकेशन निकालते आता है। तो मैं लिखूंगा we know that, we know that, we know that, अरे we know that magnification of objective lens is nothing but V by U. हाँ कि ना? हाँ सर, V by U, ठीक है, माइनस वी बाई यू, पक्की बात है? हाँ सर पक्की बात है। चलिए, which is nothing but height of image upon height of object, है ना। चलिए, तो किसके बात कर रहे हैं हम? ऑब्जेक्टिव लेंस के लिए बात कर रहे हैं। तो ऑब्जेक्टिव लेंस के लिए के लिए इमेज ये है और ये ऑब्जेक्ट, ठीक है सर। तो मुझे बताओ हाइट ऑफ इमेज क्या होगी? हाइट ऑफ इमेज क्या होगी? ऑब्जेक्टिव लेंस के लिए हाइट ऑफ इमेज ये होगी ए डैश बी डैश। हाँ सर, तो आप इसको क्या लिख सकते हो, ध्यान से देखना, M naught is equals to minus V by U is equals to A dash B dash upon A dash B dash upon H naught H naught H naught H naught H naught. Height of object क्या है? A B. Height of object क्या है? A B. अच्छा, अब ध्यान से देखो, ए डैश बी डैश जो है, ए डैश बी डैश जो है वो नीचे की तरफ है, ये देखो ए डैश बी डैश नीचे की तरफ है, तो क्या मैं इसमें एक माइनस लगा दूं? हाँ सर, एक माइनस लगा दूं। अच्छा, फॉर्मूले में माइनस वी बाई यू नहीं होगा, I am sorry for that, V by U होगा, ठीक है। आप ऑब्जेक्टिव लेंस के लिए निकाल रहे हो तो ऊपर क्या होगा? We not, नीचे क्या होगा? You not, ठीक है ना। We not की डायरेक्शन तो पॉजिटिव है बट you not negative है, you not negative है, you not क्या है? नेगेटिव है। इससे आप ए डैश बी डैश की वैल्यू निकाल सकते हो, जिसकी वैल्यू आपको यहाँ पे पता नहीं थी, हाँ कि ना? हाँ सर निकाल सकते हो। तो माइनस से माइनस काटा, ए डैश बी डैश की वैल्यू क्या आ गई? V naught by U naught into A B is equals to A dash B dash. आ गई कि नहीं आ गई? हाँ सर आ गई। इसको इंपॉर्टेंट याद रखना। चलिए इसको उठाओ यहां पुट करो, इसको उठाओ यहां पुट करो, तो tan beta Tan beta is nothing but A dash B dash की वैल्यू कितनी है, V naught U naught into A B, ये किसकी वैल्यू है, ए डैश बी डैश की, डिवाइडेड बाय यू ई। अब यू ई की वैल्यू आपको निकालनी है, किसकी वैल्यू निकालनी है भैया, यू ई की वैल्यू निकालनी है, sorry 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 tan beta तो यू ई है, इसको सीधे सीधे यू ई लिख दो, निकालने की जरूरत नहीं है, क्या निकालोगे, क्या निकालोगे, यू ई की वैल्यू सीधे सीधे लिख दी। अच्छा अब टेन अल्फा की बात करो, अच्छा क्या यही बीटा के बराबर हो जाएगा, हाँ यही बीटा के बराबर हो जाएगा। चलिए what is tan alpha, what is tan alpha, tan alpha की वैल्यू कितनी आई थी, H naught by L D, H naught by L D, ठीक है। ए बी की वैल्यू किसके बराबर है भाई, ए बी की वैल्यू किसके बराबर है, ए बी की वैल्यू एच नॉट के बराबर है। तो क्या मैं यहाँ ए बी की जगह एच नॉट लिख दूं, बिल्कुल बिल्कुल लिख दूं सर, ठीक है ना, यही किसके बराबर है, अल्फा के भी बराबर है। मैग्निफिकेशन क्या होता है, बीटा बाय अल्फा होता है, मैग्निफिकेशन बीटा बाय अल्फा होता है। सटासट वैल्यू लिखो, सटासट वैल्यू लिखो, कितनी होगी भैया, V naught by U naught into H naught, V naught by U naught into H naught upon U E divided by H naught by H naught by कहाँ गया L D, H naught by L D, H naught by L D. हाँ भैया H naught by L D, तो ये हो गया क्या, हाँ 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 H naught by L D किसके अपॉन में आएगा यार, ये ये चला गया इसके अपॉन में, ये चला गया इसके अपॉन में, हम्म, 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 ये हो जाएगा U E upon H naught by L D, ठीक है। हाँ सर ठीक है, बिल्कुल सही है। तो एच नॉट कट जाएगा किससे, इस एच नॉट से कट जाएगा, क्या आ जाएगा V naught by U naught into L D by U E. सही है क्या, सही है क्या, V naught by U naught into L D by U E आ जाएगा, बिल्कुल आ जाएगा सर, ठीक है। जैसे ही मैंने इस एक्सप्रेशन को देखा मेरा दिमाग घूमने लग गया तेज तेज। क्यों क्यों? क्योंकि आपने जो मैग्निफिकेशन ऑब्जेक्टिव लेंस के लिए लिखा था वो लिखा था V naught by U naught. क्या इसमें V naught by U naught आपको दिख रहा है? क्या आपको इसमें V naught by U naught दिख रहा है? हाँ सर दिख रहा है, हाँ sir V naught by U naught तो दिख रहा है। किसके बराबर है V naught by U naught? किसके बराबर है V naught by U naught? Magnification of objective lens के बराबर है। किसके बराबर है? मैग्निफिकेशन ऑफ ऑब्जेक्टिव लेंस के बराबर है, हाँ कि ना। और L D by U E क्या था? L D by U E क्या था? मैग्निफिकेशन ऑफ माइक्रोस्कोप था, याद करो मैग्निफिकेशन ऑफ माइक्रोस्कोप, वो जो कॉन्वेक्स लेंस हमने लगाया था माइक्रोस्कोप में, सिंपल माइक्रोस्कोप में, वहां पर हमने जब मैग्निफिकेशन निकाला था तो L D by U E आया था। मतलब ये मैग्निफिकेशन है किसका? ये मैग्निफिकेशन है आई पीस का। ये मैग्निफिकेशन है किसका? आई पीस का। मतलब टोटल, मतलब कौन से कलर से लिखूं जो एकदम भन्नाट दिखे, शानदार दिखे, मजा आ जाए देखने में, इस कलर से लिखता हूं मैं, ठीक है।
तो इसका मतलब जो टोटल मैग्निफिकेशन आप निकाल रहे हो, जो आप टोटल मैग्निफिकेशन निकालोगे वो एक्चुअल में मल्टीप्लिकेशन होगा किसका, ऑब्जेक्टिव लेंस के मैग्निफिकेशन का और आई पीस का जो कॉन्वेक्स लेंस है उसके मैग्निफिकेशन का। आई बात समझ में? कितनी शानदार बात है यार, कितनी शानदार बात है। मैग्निफिकेशन मल्टीप्लाई हो रहा है, इसका मैग्निफिकेशन और इसका मैग्निफिकेशन मल्टीप्लाई हो रहा है और मल्टीप्लाई होकर आपको क्या दे रहा है, टोटल मैग्निफिकेशन दे रहा है। ये बात समझ में आई कि नहीं आई? हाँ सर, तो आप इस चीज को याद रखोगे। ये आ सकता है पर्टिकुलर Derivation आ सकता है कि प्रूफ करो कंपाउंड, compound microscope में जो टोटल मैग्निफिकेशन आता है वो M naught by M naught into M E होता है। प्लीज इसको याद रखिएगा, ठीक है। जो L D by U E है वो इसका मैग्निफिकेशन है और V naught by U naught है वो उसका मैग्निफिकेशन है। सिंपल सी बात है। अब यहां भी खेला वही रहेगा, यहां भी खेला वही रहेगा, इसको तो आप नोट डाउन करते चलो, मैं बार बार नहीं बोलूंगा। खेला यहां भी वही रहेगा कि अब यहां पूछा जाएगा मैक्सिमम मैग्निफिकेशन बताओ, खुद देख लो आप। अब आपसे पूछा जाएगा कि मैक्सिमम मैग्निफिकेशन बताओ, तो मैक्सिमम मैग्निफिकेशन निकालने के लिए आपको पता है, मैक्सिमम मैग्निफिकेशन आपको अगर निकालना है, अगर आपको मैक्सिमम करना है अपने मैग्निफिकेशन को, तो आपको अपनी इमेज कहां बनानी पड़ेगी, फाइनल इमेज कहां बनानी पड़ेगी, आपको फाइनल इमेज कहां बनानी पड़ेगी। अब मैं दोबारा नहीं समझाऊंगा, पिछले बार Derivation में बहुत देर तक यही चीज समझाई है। फाइनल इमेज आपको कहां बनानी पड़ेगी, final image will be, will be formed at, will be formed at, at LD, will be formed at, will be formed at LD and, and will be formed by, and will be formed by, will be formed by eyepiece. कौन बनाएगा भाई? आईपीस बनाएगा ना। फाइनल इमेज कौन बना रहा है? फाइनल इमेज कौन बना रहा है? डायग्राम देखो, ये ऑब्जेक्ट थी, ये इमेज बनी, इसको ऑब्जेक्ट माना इस लेंस ने और इसकी इमेज बना दी यहां पर। तो एक्चुअल में फाइनल इमेज किसने बनाई है? इस लेंस ने बनाई है, ठीक है। तो हम किसकी बात करने वाले हैं? आई पीस की बात यहां पर करने वाले हैं। तो चलो भाई फटाफट यहां पर क्या लगा दो, लेंस फॉर्मूला लगा दो। लगाते हैं भाई लेंस फॉर्मूला। अरे लेंस फॉर्मूला, लेंस फॉर्मूला, ठीक है ना। क्या है लेंस फॉर्मूला? लेंस फॉर्मूला है one upon F is equals to one upon V minus one upon U, ठीक है। चलिए यहां पर हम जरा डिस्कस कर लें एफ क्या है। F is the focal length of, positive रहेगी क्योंकि कॉन्वेक्स लेंस है, पॉजिटिव रहेगी किसकी? आई पीस की। चलिए वी, वी क्या हो गया, वी क्या हो गया? यहां पर जो आपने वीई बोला था, एक्चुअल में अगर आपको मैक्सिमम मैग्निफिकेशन चाहिए तो वीई किसके बराबर होना चाहिए? एलडी के बराबर होना चाहिए। मानते हो कि नहीं मानते? हाँ सर। तो V वीई के बराबर था, जो एक्चुअल में एलडी के बराबर है, और क्योंकि वो इंसिडेंट रे के अपोजिट डायरेक्शन में है, इंसिडेंट रे की अपोजिट डायरेक्शन में नाप रहे हो तो वो क्या आएगा, नेगेटिव आएगा। <clears throat> सिमिलरली यू की बात करें तो यू यू किसके बराबर है, यू ई के बराबर है, और यू ई क्या होगा, नेगेटिव होगा। यू ई क्या होगा, नेगेटिव होगा। चलिए पुट कर दो भाई, one upon F E is equals to one upon L D minus of L D minus of U E, ठीक है। इसको आगे सॉल्व करेंगे तो one upon F E is equals to minus one upon L D plus one upon U E, ठीक है। हाँ सर, तो one upon F E plus one upon L D किसके बराबर आया, वन अपॉन यू ई के बराबर आया। सेम वही चीज आ रही है क्या, सेम वही चीज आ रही है क्या? अगर हम आई पीस के मैग्निफिकेशन की बात करें वो तो एल डी बाई यू ई होता है। अगर हम आई पीस के मैग्निफिकेशन की बात करें, मैग्निफिकेशन ऑफ आई पीस अगर हम बात करें तो वो क्या होता है, क्या होता है, एल डी बाय यू ई होता है, होता तो यही है, ठीक है। हमने वन बाई यू ई की वैल्यू निकाल ली, वो क्या है, one upon F E plus L D है, इसको घुमा के इधर ले जाऊं, हाँ तो वही चीज तो हो रही है फिर से। फिर देखो क्या आएगा, मैग्निफिकेशन ऑफ आई पीस है ना, इसको हम क्या कर रहे हैं, मैक्सिमम कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, मैक्सिमम कर रहे हैं। समझे कि नहीं समझे? इसको मैक्सिमम मत बोले तो फॉर्मूला है, अब मैक्सिमम होगा कैसे, हम यूई की वैल्यू निकाल रहे हैं, हम you one upon U की वैल्यू पुट कर रहे हैं, L D upon one upon U की वैल्यू कितनी है भैया, L D into one upon F E plus one upon L D, कितना आ गया, मैग्निफिकेशन ऑफ आई पीस। इसको एम ई लिख रहा हूं और ये एम ई की मैक्सिमम वैल्यू आ रही है कि नहीं आ रही है? हाँ सर, कितनी आ रही है, कितनी आ रही है, one plus L D upon F E, यही आ रही है क्या? हाँ सर, यही आ रही है। हाँ सर, आपको क्या करना था, आपको क्या करना था, आपको इस मैग्निफिकेशन को मैक्सिमम करना था, इस मैग्निफिकेशन को मैक्सिमस मैक्सिमाइज करना था। आपने कैसे कर दिया, देखो आपका जो ऑब्जेक्टिव था, ऑब्जेक्टिव लेंस था, उसका मैग्निफिकेशन तो एज इट इज रहेगा, है ना। आई मेरी बात समझ में? हाँ। इसके मैग्निफिकेशन को आप कैसे मैक्सिमाइज कर रहे हो, इमेज को एलडी पर ले जाकर, इमेज को एलडी पर ले जाकर। तो मैंने इसके मैग्निफिकेशन के फॉर्मूले में यानी कि एल डी बाई यू ई में क्या कर दिया, थोड़े से चेंजेस कर दिए, लेंस फॉर्मूला लगाया और मैंने बोल दिया कि जो इमेज बन रही है वो एलडी पर बन रही है। जैसे ही मैंने ये बोला आप समझ जाओ कि अब मैं मैग्निफिकेशन आई पीस का मैक्सिमम करने वाला हूं, और वो कितना है, आई पीस का maximum magnification one plus L D by F E है, आपने निकाला है। हाँ, पिछले केस में एफ ई नहीं था, सिर्फ एफ था, क्योंकि वहां लेंस भी एक ही था, यहां पर लेंस दो हो गए हैं और आप जो निकाल रहे हो मैग्निफिकेशन वो एक्चुअल में आई पीस का निकाल रहे हो, ठीक है। तो अब यहां पर आप टोटल क्या बोल सकते हो, देखो यहां पर जो टोटल मैग्निफिकेशन आएगा वो क्या आएगा, टोटल मैग्निफिकेशन क्या आएगा, M naught into M E की मैक्सिमम वैल्यू। आप मैक्सिमम मैग्निफिकेशन निकालना चाहते हो ना, हाँ सर लो, एम नॉट तो एज इट इज रहेगा, V naught by U naught into M E max क्या हो जाएगा, one plus L D by F E. समझे कि नहीं समझे, समझे कि नहीं समझे, बूझे कि नहीं बूझे? नहीं बूझे तो दिक्कत वाली बात है ना। ये हो गया maximum, total maximum magnification, this is your total maximum magnification. ध्यान से समझो, ध्यान से समझो। मैंने ये बोला कि जो आपके पास टोटल मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला था वो था ऑब्जेक्टिव लेंस का मैग्निफिकेशन इनटू आईपीस का मैग्निफिकेशन। ऑब्जेक्टिव लेंस का मैग्निफिकेशन एज इट इज रहेगा V naught by U naught, eyepiece का जो मैग्निफिकेशन है वो है L D by U E. लेकिन अगर आपको इसको मैक्सिमाइज करना है तो आपने लेंस फॉर्मूला लगाया और इस पार्ट को मैक्सिमाइज किया, ये मैक्सिमाइज होके कितना आया, one plus L D by F E. तो आप जैसे ही यहां पर ये पुट करते हो one plus L D by F E, तो आपका जो टोटल मैग्निफिकेशन है वो क्या हो जाता है, मैक्सिमाइज हो जाता है। समझे? पक्का हंड्रेड परसेंट? हाँ सर, हंड्रेड परसेंट क्लियर है। इसको नोट डाउन करिए, बहुत इंपॉर्टेंट चीज थी जो मैंने इतने हलवे तरीके से आपको बता दी है। आई होप आपको ये चीजें बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। इसके बाद क्या बचा? इसके बाद बचेगा नॉर्मल एडजस्टमेंट। क्या बचेगा? नॉर्मल एडजस्टमेंट। अच्छा, जब आपको मैक्सिमम मैग्निफिकेशन ऑब्टेन हो रहा है तो आपको दिक्कत क्या आ रही है? क्या दिक्कत आ रही है? आंखों में स्ट्रेन आ रहा है, है ना। कहां लिख दूं मैं इसको? स्ट्रेन आईज, स्ट्रेन्ड आईज। क्यों? क्यों? क्योंकि आप इसको एलडी पर बनवा रहे हो इमेज को, तो इमेज जब भी एलडी पर आती है तो आपकी आंखों में थोड़ा सा स्ट्रेन आता है। समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? हाँ सर, पक्की बात, हंड्रेड परसेंट। चल चलिए एकदम एकदम लिख लो, लिख लो, फटाफट लिख लो, सटासट लिख लो भाई, इसको भी लिख लो और इसको भी प्लीज लिख लो। ये तो खैर मैं अभी नहीं मिटाऊंगा, हाँ इसको जरूर मैं मिटा दूंगा। लिख लिया आपने, बहुत ही बढ़िया भाई, शानदार। नेक्स्ट इज नॉर्मल एडजस्टमेंट, जिसको आप क्या बोलते हो, मिनिमम मैग्निफिकेशन भी बोलते हो, जिसको आप क्या बोलते हो, मिनिमम मैग्निफिकेशन भी बोलते हो, है ना। Minimum magnification for relaxed eyes, minimum magnification for relaxed eyes, for for relaxed eyes, relaxed eyes. वाह क्या बात है। आपके पास फॉर्मूला तो है ना, क्या काहे का फॉर्मूला सर? एम टोटल क्या है वो, ऑब्जेक्टिव लेंस का मैग्निफिकेशन इनटू आईपीस का मैग्निफिकेशन। ये तो सर एज इट इज ही रहने वाला है, V naught by U naught, मैंने अभी देखा V naught by U naught. हाँ, इसको मैं मिनिमाइज कर सकता हूं कि मैं आई पीस के मैग्निफिकेशन को मिनिमाइज कर दूं।
कैसे मिनिमाइज करोगे भैया, इसके मैग्निफिकेशन को कैसे मिनिमाइज करोगे? सर उसमें मैं क्या करूंगा, लेंस फॉर्मूला लगाऊंगा। इसमें मैं क्या लगाऊंगा, लेंस फॉर्मूला लगाऊंगा। अच्छा समझ गई प्यारी, समझ गई है, लेंस फॉर्मूला लगाऊंगा। One upon F is equals to one upon V minus one upon U. मानते हो कि नहीं मानते? बिल्कुल मानते हैं सर। इस केस में आप v क्या चाहते हो, आपकी इमेज कहां बने? नॉर्मल एडजस्टमेंट में आप चाहते हो कि image is formed at, image is formed at, image will be formed at, यार मैं यही लिख देता हूं, for relaxed eyes, for relaxed eyes image should be formed at, image should, image should be formed at, image should be formed at infinity, यानी कि v की वैल्यू क्या हो गई, इंफिनिटी हो गई। क्लियर है? अब वो माइनस है प्लस है उससे कोई लेना देना हमको नहीं है। चलिए v की वैल्यू क्या हो गई, इंफिनिटी हो गई। F की वैल्यू किसके बराबर हो गई, पॉजिटिव ऑफ एफ ई के बराबर हो गई, ऑब्वियस सी बात है, कॉन्वेक्स लेंस है, पॉजिटिव फोकल लेंथ। चलिए u की वैल्यू किसके बराबर हो गई, माइनस ऑफ यू ई के बराबर। पक्का हंड्रेड परसेंट? हाँ सर हंड्रेड परसेंट। चलिए हम्म आओ तो लेंस फॉर्मूले में पुट करो भाई इसको। चलिए तो one upon F E is equals to one upon infinity minus of minus of minus positive हो जाएगा वन अपॉन यू ई। तो अब आप मुझे बताइए वन अपॉन इन्फिनिटी जीरो हो जाता है, तो वन अपॉन यू ई की वैल्यू किसके बराबर आ गई, वन अपॉन यू ई की वैल्यू आ गई, वन अपॉन यू ई की वैल्यू आ गई वन अपॉन एफ ई के बराबर, ठीक है ना। अगर ऐसा आपने लिया और इस वैल्यू को पुट कर दिया कहां पर, कहां पर, हम जानते हैं कि हमारे आई पीस का जो मैग्निफिकेशन है उसका फॉर्मूला होता है L D by U E. ये होता है क्या? अगर आपने यू ई की वैल्यू ये रख दी, अगर आपने, अगर आपने वन अपॉन यू ई की वैल्यू वन अपॉन एफ ई रख दी, तो जो आपका एम ई था, जो आई पीस का मैग्निफिकेशन था, वो एक्चुअल में मिनिमम बन जाएगा। क्लियर है? तो आप यहां से बोल सकते हो इसकी वैल्यू आपने उठाई, यहां पुट करी, तो देखिए क्या आने लगी, क्या आने लगी भैया, M T minimum is equals to, ये तो एज इट इज रहेगा, ये तो एज इट इज रहेगा, ठीक है ना। और इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, L D upon, L D upon कितनी, यू ई की वैल्यू कितनी थी, F E, one upon U E की वैल्यू कितनी थी, one upon F E. So this is your minimum magnification, this is your minimum magnification, पक्का for a compound microscope. Clear है? नहीं तो जो बेसिक फॉर्मूला है, बेसिक फॉर्मूला है वो तो ये है, याद रखना इसको, ये है बेसिक फॉर्मूला, ठीक है। या फिर आप इसको इस तरीके से भी लिख सकते हो, किस तरीके से, M T is equals to V naught by U naught into L D by U E. बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, इस तरीके से इसको नॉर्मल फॉर्मूला बनाकर याद कर लो।
क्लियर? हंड्रेड परसेंट? हाँ सर, चलो इसको भी नोट डाउन करो सटाक से। चलो भाई लिख लिया, अब इसको जरा समराइज कर लेते हैं आगे बढ़ के। देखो भाई, मैंने आपको ये बताया, मैंने आपको ये बताया compound microscope में, compound microscope में प्यार से सुनना, आराम से सुनना, कोई जल्दीबाजी नहीं है। क्या बताया मैंने आपको? मैंने ये बोला कि जो टोटल मैग्निफिकेशन आएगा वो ऑब्जेक्टिव लेंस का मैग्निफिकेशन इनटू आई पीस का मैग्निफिकेशन होगा। अगर आपको एमटी को मैक्सिमाइज करना है, अगर आपको एमटी को मैक्सिमाइज करना है तो आपको ईयर पीस के मैग्निफिकेशन को मैक्सिमाइज करना होगा। और इसके लिए क्या करना होगा आपको, जो इमेज आपकी फाइनल इमेज, जो फाइनल इमेज आपकी आई पीस बना रहा है, उस फाइनल इमेज को, उस फाइनल इमेज को आपको क्या करना पड़ेगा, एलडी पर लेकर आना पड़ेगा। जैसे ही आप फाइनल इमेज को एलडी पर लेकर आओगे, आपका <clears throat> जो आई पीस का मैग्निफिकेशन है वो मैक्सिमम हो जाएगा। और आई पीस का मैग्निफिकेशन मैक्सिमम कितना होगा, आई पीस का मैग्निफिकेशन मैक्सिमम कितना होता है, आपने निकाला था one plus L D by F, याद है आपको, एफ ई कर दे रहा हूं क्योंकि हम आई पीस की बात कर रहे हैं, ठीक है ना। आप इसको उठाओगे और यहां पुट करोगे, ठीक है ना, तो आपका आंसर आ जाएगा, है ना। इसको आप इस तरीके से भी लिख सकते हो, V naught by U naught, ये तो हमेशा ऐसे ही रहेगा, into L D by U E, ये इसका जनरल फॉर्मूला है, ठीक है ना। आप इससे यू ई की वैल्यू निकालोगे, इससे यू ई की वैल्यू निकालते हो, यहाँ पुट करते हो, आपका एम ई मैक्स आता है, उसको यहाँ पुट कर देते हो आप, यहाँ पे आप पुट कर देते हो, कहाँ गया कहाँ गया कहाँ गया कहाँ गया, यहाँ पुट कर देते हो, बस खत्म खत्म बात, ठीक है। तो आपका जो M T total maximum magnification आता है वो कितना आ जाता है, ये तो एज इट इज रहेगा V naught by U naught into L D by F, U E की जगह आप क्या लिख देते हो, one plus L D by F. Clear? हाँ सर। अगर हम बात करें किसके लिए, यहां पर मैं लिख देता हूं भाई शांति से कि हम यहां बात कर रहे हैं मैक्सिमम मैग्निफिकेशन की, मैक्सिमम मैग्निफिकेशन की, ठीक है। हाँ सर। चलिए अब जरा मिनिमम की बात कर लो, अब जरा मिनिमम मैग्निफिकेशन की बात करें या नॉर्मल एडजस्टमेंट की बात करें, मिनिमम मिनिमम मैग्निफिकेशन, है ना। समझना भाई मेरी बात, भावनाओं को समझना। सिंपल सा फॉर्मूला था आपकी आंखों के सामने जो कभी नहीं बदलेगा। टोटल मैग्निफिकेशन अगर आपको निकालना हो compound microscope का, वो होता है ऑब्जेक्टिव लेंस का माइक्रो मैग्निफिकेशन इनटू आई पीस का मैग्निफिकेशन। क्लियर है मेरी बात? अगर आपको टोटल मैग्निफिकेशन की वैल्यू को मिनिमाइज करना है, अच्छा इसका जनरल फॉर्मूला भी तो लिख दूं, V naught by U naught into L D by U E, ये फॉर्मूला है, ये तो याद होना ही चाहिए। अगर आपको इस टोटल मैग्निफिकेशन की वैल्यू को मिनिमाइज करना है, टोटल मैग्निफिकेशन की वैल्यू को क्या करना है, मिनिमाइज करना है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, एम नॉट तो एज इट इज रहेगा, आपको आई पीस के मैग्निफिकेशन की वैल्यू को मिनिमाइज करना होगा। उसके लिए आपको क्या करना होगा, इसके लिए आपको क्या करना होगा, इसके लिए आपका जो वी है, वी ई है, यानी कि जो आई पीस की इमेज बननी चाहिए वो कहाँ बननी चाहिए, इन्फिनिटी पे बननी चाहिए। क्लियर है? अगर आप ऐसा करवा देते हो, अगर आप ऐसा करवा देते हो तो आपका आई पीस का मिनिमम मैग्निफिकेशन कितना आ जाता है, अगर आप ऐसा करवा देते हो तो आई पीस का मिनिमम मैग्निफिकेशन आ जाता है कितना, L D by F E. यही आता है क्या? अरे हाँ कि ना, L D by F E आ जाता है। वन अपॉन यू ई की वैल्यू किसके बराबर आ जाती है, वन अपॉन एफ ई के बराबर आ जाती है। ठीक है, तो आप यहाँ पर वन बाई यू ई की जगह one by F E put कर देते हो, कितना आ जाता है, L D by F E. ठीक है, तो टोटल मैग्निफिकेशन मिनिमम कितना आया, V naught by U naught into M E minimum, कितना हुआ वो, L D by F E. खत्म बात, खत्म बात, बात एकदम खत्म। ये हो गई भैया। ए ए मुझे बनाना है क्या, मुझे बनाना है सोन पापड़ी का डब्बा। ये बना दिया मैंने सोन पापड़ी का डब्बा। क्लियर है? अब्बा डब्बा चप्पा, अब्बा डब्बा चप्पा। चलो वेरी गुड भैया, ठीक है, चलिए वेरी गुड, नोट डाउन कर लो भाई। यहाँ पर हमने समराइज कर दिया है अपने पूरे काम को। लो लिखो इसको फटाफट। चलिए भाई, अच्छा एक्चुअल में डब्बा यहाँ नहीं, डब्बा बनना चाहिए यहाँ पर, डब्बा बनना चाहिए कहाँ पर, ये ये दो फॉर्मूले ना, M T max and M T minimum, ये नॉर्मल एडजस्टमेंट, ये मैक्सिमम मैग्निफिकेशन। वाह मजा आ गया भैया, बहुत ज़्यादा मजा आ गया। एक चीज़ और सुन लो, एक चीज़ और सुन लो और उसके साथ हम करेंगे इस वीडियो को ख़त्म। तो देखो भाई, यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी है, कौन से कलर से बनाऊँ यार जो अलग से दिखे, कौन से कलर से बना दूँ, इस कलर से बना दूँ क्या, इस कलर से बनाता हूँ क्या। ये जो दूरी है, ये यहाँ से लेके यहाँ तक की जो दूरी है, टेढ़ा बन गया, यहाँ से लेके यहाँ तक की जो दूरी है, या मैं बोलूँ जो दोनों लेंसेज के बीच की डिस्टेंस है, दोनों लेंसेज के बीच की जो डिस्टेंस है, इसको बोला जाता है लेंथ ऑफ माइक्रोस्कोप। क्या बोला जाता है, length of microscope, length of microscope. हाँ कि ना? हाँ सर, बहुत ही बढ़िया। इसको बोला जाता है लेंथ ऑफ माइक्रोस्कोप। तो लेंथ ऑफ माइक्रोस्कोप आप कैसे निकाल सकते हो, यहाँ लिख दूं लेंथ ऑफ, सर अलग से लिख दूं ना, अरे यार बहुत अच्छा लगेगा, देखो ना, यहीं सब लिख लो, यहीं बढ़िया नोट्स बन जाएंगे आपके। Length of microscope, length of microscope किसके किसके बराबर होगा? क्या V naught plus U E के बराबर होगा वो, है ना? चलिए तो हम यहाँ पर लिखेंगे वी नॉट मॉड के अंदर प्लस यू ई मॉड के अंदर। इसका मतलब पॉजिटिव वैल्यू चाहिए सिर्फ और सिर्फ, पॉजिटिव वैल्यू चाहिए है सिर्फ और सिर्फ, ठीक है। तो this is your length of microscope, this is your length of microscope. Clear? बहुत बढ़िया। हाँ सर समझ में आ गया है, सब कुछ समझ में आ गया है सर। चलो तो पहले हमने क्या किया, ये डायग्राम बनाया, इस डायग्राम को बहुत अच्छे से समझा, उसके बाद हमने ये Derivation किया ये वाला, और उसके बाद हम आ गए कहां पर, यहां पर। I hope आपने सब कुछ नोट डाउन कर लिया होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं सर। क्लियर करता हूं मैं इसे भी, करता हूं क्या क्लियर। चलो <clears throat> next is next is आ next is the thank you slide. हम आपको थैंक यू बोलना चाहते हैं कि आपने इतनी शिद्दत से हमारे वीडियो को देखा। compound microscope भी यहाँ पूरा क्लियर हो गया है। अगर आपको उसके क्वेश्चन करने हैं तो आप अभिनव सर के लेक्चर दे सकते हैं, आशीष सर के लेक्चर में आपको क्वेश्चन तो नहीं मिलेगा, वो तो क्विक रिवीजन है। आ, हाँ, अगर आप अभिनव सर का लेक्चर देखेंगे आपको वहाँ पर इसके न्यूमेरिकल मिल जाएंगे। चिंता मत करो, अभी हम एनसीईआरटी के क्वेश्चन करेंगे, वहाँ भी इन सारे न्यूमेरिकल को हमको हैंडल करना है, वहाँ भी करेंगे, ठीक है। चलिए भाई, तो Magnet Brains की आइडियोलॉजी है कि वो कंप्लीटली फ्री एजुकेशन देने में बिलीव करता है, और फ्री का मतलब ये नहीं है कि कंटेंट से कॉम्प्रोमाइज किया गया हो, कंटेंट एकदम टॉप नॉच धाएं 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 आपकी तरफ दिया जाता है, अपलोड किया जाता है। और ऐसा कुछ भी नहीं है कि हम ये बात कर रहे हैं सिर्फ, हम काम भी करके दिखा रहे हैं। आप जाइए Magnet Brains के यूट्यूब चैनल पर और देखिए कि सब कुछ हम फ्री ऑफ कॉस्ट आपको अवेलेबल करा रहे हैं। बदले में हम चाहते हैं कि आप भी हमारा थोड़ा सपोर्ट करिए, हमें थोड़ा मोटिवेटेड रखिए। आप वो कैसे करेंगे, हमारे वीडियोस को लाइक करके, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके, और जैसे ही आप वीडियोस देखना खत्म करते हैं तो उसे आग की तरह फैलाइए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के बीच में, अपने स्कूल के फैकल्टीज को भी बताइए कि एक ऐसा चैनल एग्जिस्ट करता है जो कंप्लीटली फ्री एजुकेशन दे रहा है, ठीक है। तो चलिए करते हैं इस लेक्चर को खत्म, मिलते हैं अपने नेक्स्ट Derivation के वीडियो में। तब तक सावधान रहिए, सतर्क रहिए, पढ़ते रहिए। Thank you very much.